वाक्य। वाक्य। सार्थक शब्दों के उस क्रमबद्ध समूह को वाक्य कहते हैं, जिससे किसी भाव या विचार को प्रकट किया जा सके। दिए गए चित्रों के अनुसार वाक्यों को ध्यान से देखिए। वह साइकिल चला रहा है। यह मेरा कुत्ता है। ऊपर लिखे शब्द समूहों को ध्यान से पढ़िए। ये सभी शब्द निश्चित क्रम में एक साथ मिले हैं। अतः शब्दों के आपस में मिलने से वाक्य बनता है। वाक्यों से ही हम पूरी बात समझ पाते हैं। वाक्य के अंग। वाक्य के निम्नलिखित दो अंग हैं। वाक्य के रूप, उद्देश्य, विधेय। एक, उद्देश्य। किसी वाक्य में जिसके बारे में कुछ कहा जाता है, उसे उद्देश्य कहते हैं। जैसे, श्रेया गा रही है। इस वाक्य में श्रेया शब्द उद्देश्य है। दो, विधेय। किसी वाक्य में उद्देश्य के बारे में जो भी कहा जाता है, उसे विधेय कहते हैं। जैसे, श्रेया गाना गा रही है। इस वाक्य में गाना गा रही है विधेय है।